तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं GAIL Share के बारे में, जिसका पूरा नाम है, आप देख सकते हो स्क्रीन पर, हम बात करेंगे उसके बारे में, जी ए I L GAIL. तो इसके बारे में हम बात करेंगे और आज हमने देखा कि इसमें काफ़ी कुछ हमें तेज़ी देखने को मिल रही है। आप देख सकते हो मिनिमम ये बढ़ गया है सेवन पॉइंट टेन रुपीज़ तक, ये ऊपर जाता हुआ हमें दिख रहा है और फाइव परसेंट तक इसमें हमें तेज़ी आज देखने को मिल रही है। और आप देख सकते हो एक सौ पचास के प्राइस पर ये ट्रेड कर रहा है और ये आगे बढ़ सकता है। और अभी आज का जो इसमें डाटा देखा जाए तो आज का इसमें देखा जाए तो एक सौ छियालीस पर इसकी ओपनिंग हुई थी, उसके बाद अच्छा खासा है ऊपर की ओर गया वन फिफ्टी टू के अराउंड और फिर ये ऊपर गया वन फिफ्टी थ्री के अराउंड लगभग दस बज के पैंतालीस मिनट पर। उसके बाद ये नीचे की ओर आता हमें दिख रहा था लगभग वन फोर्टी नाइन के अराउंड ये आ गया था बारह बज के दस मिनट पे। फिर उसके बाद ये ऊपर नीचे करता गया करता गया और सीधा अब ट्रेड कर रहा है दो बज के आठ मिनट पर ये ट्रेड कर रहा है एक सौ उनपचास पॉइंट पचानवे पैसे पर। तो बात करते हैं इसके पाँच दिन के टाइम फ्रेम की, तो चालीस रुपये पे ट्रेड कर रहा था, एक सौ चालीस के वन फोर्टी पर ये ट्रेड कर रहा था। उसके बाद से इसमें ब्रेकआउट मिला हमें कौन से लेवल पे, हमें अब देख सकते हो छः अगस्त। अगर आज ही की बात करें तो आज ही हमें इसमें ब्रेकआउट यहाँ पर मिलता हुआ दिख रहा है और इसमें गैप अप हुआ था, जिसके कारण से सीधा नौ रुपये बढ़ गया। और नौ रुपये अगर हम ओवरऑल निकाला जाए पाँच दिन के टाइम फ्रेम का तो नौ रुपये स्टॉक हमें यहाँ पर बढ़ता हुआ दिख रहा है। और पास्ट फाइव डेज़ का अगर परसेंटेज में देखा जाए तो six point eighty eight percent तक हमें यहाँ पर ऊपर की ओर तेज़ी देखने को मिल रही है। और वही अगर एक महीने की बात की जाए तो यहाँ पर हमें एक राउंड शेप बनता हुआ दिख रहा है नीचे की ओर से और 150 पर ही ये ट्रेड कर रहा था। अगर बात करें छः जुलाई की, उसके बाद ये नीचे आया लगभग उनतीस जुलाई को 137 के आसपास और अच्छा ऊपर गया था तीन अगस्त को। और अभी जो आज हम बात कर रहे हैं इसमें ब्रेकआउट हमें मिला है, उसके बाद से तो इसमें तेज़ी हमें देखने को मिली। और अराउंड अगर बात करें पूरे एक महीने की तो जीरो पॉइंट चालीस पैसे पर है ट्रेड, जीरो पॉइंट चालीस पैसे का इसमें हमें लॉस देखने को मिलेगा पास्ट वन मंथ का। और अगर पूरा ओवरऑल अगर निकाला जाए तो ये, ये स्टॉक एक महीने के टाइम फ्रेम पर यही जैसा कि वैसा ही है। और अगर बात करें इसके सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम की तो अठारह रुपये शेयर में तेज़ी हमें देखने को मिल रही है, जो अच्छी बात है। और चौदह परसेंट इसमें देखने को मिल रहा है। और जो गवर्नमेंट की जो स्कीम्स होती है, जैसे कुछ गवर्नमेंट ने स्कीम्स निकाली तो इसे ही ऑर्डर मिलता है इसकी जो फील्ड है उस पर। और वही अगर बात करें इसके मार्केट कैप की तो मार्केट कैप आप देख सकते हो यहाँ पर मार्केट कैप है इसका अराउंड सिक्सटी सिक्स थाउजेंड करोड़ का इसका मार्केट कैप यहाँ पर दिख रहा है। और अब बात करें इसके पी रेशियो की तो 11.02 परसेंट है और डिविडेंड डिविडेंड भी ये देता है हर साल। और अगर डिविडेंड की बात करूँ तो थ्री पॉइंट आप देख सकते हो three point three three percent का इसने डिविडेंड भी दिया है। और अगर बात करें इसके बावन वीक के हाई की तो आप देख सकते हो यहाँ पर इसका बावन वीक का हाई अगर देखें तो 170 के अराउंड इसका बावन वीक का हाई है, जो अभी एक क्रॉस कर सकता है आने वाले दिनों में। अगर लो की अगर मैं बात करूँ तो 81.20 का इसका लो है। और वही अगर क्वार्टरली की बात की जाए, इसमें क्वार्टर वन ट्वेंटी ट्वेंटी टू की अगर मैं बात करूँ तो एक्सपेक्टेड हमने सोचा था कि इसमें एक्सपेक्टेड हमारा था कि वन फाइव थाउजेंड करोड़ का इसने हमने एक्सपेक्ट किया था, आप देख सकते हो यहाँ पर। और इसने रिपोर्ट किया है सेवनटीन थाउजेंड करोड़ का। तो जो इसने जंप लगाया है लगभग थर्टीन परसेंट का इसने जंप लगाया है, सरप्राइज जंप हम इसे बोल सकते हैं। और कंपैरिजन अगर किया जाए दोनों में तो इस साल के क्वार्टर में और अगले साल के क्वार्टर में काफ़ी डिफरेंस है, लगभग टू पॉइंट्स का यहाँ पर डिफरेंस हमें दिख रहा है। अब अगर बात करूँ मैं ट्वेंटी ट्वेंटी वन के रेवेन्यू की तो 2.63 का इसने रेवेन्यू हमें कम यहाँ पर जनरेट होता हुआ दिख रहा था, बट अभी बढ़ गया है, अभी ये लगभग थर्टीन परसेंट तक का हमें रेवेन्यू दिख रहा है। और मैंने इस पर एक चार्ट बनाया, उस चार्ट के हिसाब से अगर हम देखें तो हमें काफ़ी कुछ इसमें देखने को मिल सकता है और आगे क्या होगा यहाँ पर क्लियरली आपको समझ में आ जाएगा। तो हम आ गए ट्रेडिंग व्यू के ऐप पर और आप देख सकते हो। तो यहाँ पे सिंपल सा हम एक चार्ट ड्रॉ करेंगे, आपके सामने ही करूँगा। तो यहाँ पे हमने नीचे की ओर सपोर्ट लाइन बना दी है एक, फिर उसके हम बाद बनाएंगे एक ऊपर की ओर एक ट्रेड लाइन बनाएंगे। तो नीचे की ओर हमने एक ट्रेड लाइन बना दी है। इसमें अगर ऊपर की ओर हमें अगर ब्रेकआउट मिलता है कहाँ पर, यहाँ पर उसे ब्रेकआउट मिलने की एक कोशिश पूरी करेगा इस लाइन को ब्रेक करने की। अगर हमें इस लेवल पे ब्रेकआउट अगर मिल जाता है इस लेवल पे, तो यहाँ पर ये रिटेस्ट करके अच्छे हाई राइज बना सकता है। बट देखना होगा कि इसमें क्या होता है। अगर आज ही की बात की जाए तो इसमें गैप अप ओपनिंग हुआ था मॉर्निंग में, और gap up gap up opening के बाद ये अच्छा खासा ऊपर की ओर हमें जाता हुआ दिख रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पर इसमें गैप अप हमें होता हुआ दिख रहा है। अगर आप चार्ट पे ध्यान से देखो तो इसमें गैप अप हमें होता हुआ दिख रहा है। 142 के लेवल से सीधा 146 के लेवल पर इसने ओपनिंग की, जो कि काफ़ी अच्छी बात है और काफ़ी पॉजिटिव बात है। और अगर ये इस लेवल को क्रॉस कर देता है, मेरे हिसाब से 150 के लेवल से ऊपर की ओर बढ़ता है और जो मैंने वहाँ पर ट्रेड लाइन बनाई है उस ट्रेड लाइन को ये ब्रेक कर देता है तो काफ़ी अच्छे हाई राइज यहाँ पर हमें बनते हुए दिख सकते हैं। बट देखना होगा कि इसमें क्या होता है। अगर ये नीचे की ओर ब्रेकआउट देता है तो नीचे की ओर ये ज़्यादा जाएगा नहीं, बट इसे अब अगर ऊपर जाना है तो वन, वन फिफ्टी फोर का जो टारगेट है इसे क्रॉस करना होगा। 150 के टारगेट को अगर ये जैसे ही क्रॉस करता है तो काफ़ी अच्छे इसमें हाई राइज बना सकते हैं। तो अगर आपको इसमें अगर ट्रेड लेना हो, अगर आप इंटरेस्टेड हो इसमें इन्वेस्ट करने के लिए तो अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हो। और अगर ये जैसे ही ब्रेकआउट देता है तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। सो अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.